हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपके साथ डिस्कशन करने वाला हूं, बताने वाला हूं jule ka ushmiy niyam, जो कि 2021 के एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, VVI महत्वपूर्ण प्रश्न है। दोस्तों ऐसा ट्रिक बताने वाला हूं जैसा कि दोस्तों आप लोगों को डायरेक्ट दिमाग में ठोका जाएगा। दोस्तों ऐसा ट्रिक दोबारा जन्म नहीं लेगा यूट्यूब चैनल पर, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को शुरुआत करते हैं, बट उससे पहले यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को दबाना भी ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सवाल है दोस्तों jule ka ushmiy niyam, ठीक है, यानी समझिए, इसके बाद मैं लास्ट में आप लोगों को ट्रिक भी बताऊंगा, इससे रिलेटेड मैं आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी कराने वाला हूं। दोस्तों क्वेश्चन है jule ka ushmiy niyam, किसी चालक से प्रभावित धारा के कारण उत्पन्न ऊष्मा संबंधी नियम का प्रतिलोप प्रतिपादन जूल ने किया था, जिसे jule ka ushmiy niyam कहते हैं। यानी समझिए, आप लोगों को पूरी तरह से समझ में नहीं आया होगा। कहता है किसी चालक से प्रभावित धारा के कारण उत्पन्न ऊष्मा संबंधी नियम का प्रतिपादन जूल ने ही किया था, जिसे jule ka ushmiy niyam कहते हैं। इस नियम के अनुसार चालक में उत्पन्न ऊष्मा निम्नलिखित तीन प्रकार से होती है। दोस्तों पहला है, पहला ध्यान दीजिएगा, पहला है उस चालक से प्रभावित होने वाली विद्युत धारा आई के वर्ग से वर्ग के सीधा समानुपाती होती है, अर्थात Q समानुपाती आई स्क्वायर। यहाँ जो पढ़ेंगे दोस्तों, यहाँ पे इसको पढ़ेंगे Q समानुपाती आई स्क्वायर, जहाँ पे दोस्तों R एवं T क्या होता है, अचर होता है, ठीक है। जहाँ पे R और T क्या होता है, तो अचर होता है। जब भी अगर आपको ये समानुपाती हटता है दोस्तों, इस तरह से जो लिखा हुआ है Q समानुपाती I, जब भी ये I हटता है तो बदले में आपका R आता है। जी हाँ दोस्तों, बदले में क्या आता है, R आता है। आगे मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। अगला है दोस्तों, चालक के प्रतिरोध R का सीधा समानुपाती होती है, अर्थात Q समानुपाती R, जहां I एवं T अचर होता है, ठीक है। तीसरा है चालक से प्रभावित होने वाली धारा में लगे समय T का सीधा समानुपाती होती है, अर्थात Q समानुपाती T, जहां I और R क्या होता है, अचर होता है। अब दोस्तों मैं आप लोगों को ट्रिक बताता हूं। देखिए यहाँ पे Q समानुपाती I square है, तो दोस्तों I अगर दिया हुआ है तो R और T अचर होगा, अगर R दिया हुआ है तो I और T अचर होगा, ठीक है। अगर T दिया हुआ है तो I और R क्या होगा, अचर होगा। नहीं समझे, समझिए फिर से, Q समानुपाती अगर I square दिया हुआ है तो दोस्तों R और T क्या होगा, अचर होगा, ठीक है।
चलिए फिर समझिए, दूसरा पॉइंट है कि दोस्तों Q समानुपाती R दिया हुआ है तो यहाँ पे I और T जो होगा वह सीधा अचर होगा। उसके बाद तीसरा समझते हैं, Q समानुपाती दिया हुआ है T, तो यहाँ पे दोस्तों I और R जो क्या होगा वह आपका अचर होगा। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आप लोगों को पूरी तरह से जानकारी प्राप्त हो गया होगा। इसी तरह से ऑप्शन में भी पूछता है, तीन ऑप्शन में आप लोगों को बताया जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है 2021 के लिए। तो उम्मीद करता हूं मेरी बातें आप लोगों को समझ में आया होगा। थोड़ा सा भी कन्फ्यूजन लगा हो तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, और किसी भी टॉपिक पर यदि आप समझना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट ज़रूर कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।